Hello guys, this is Arti Chaudhary. सभी को बिल्कुल very good morning, Radhe Radhe, Ram Ram. कैसे हो आप सब? बढ़िया, फर्स्ट क्लास। एक बार जरा कमेंट करके ये कंफर्म कर दीजिए बच्चा कि ऑडियो वीडियो सब कुछ ऑल ओके है। जरा एक बार कंफर्म कर दीजिए कि ऑडियो वीडियो सब कुछ ऑल ओके है। और एक बार जोरदार तरीके से सारे बच्चे क्लास को लाइक एंड शेयर जरूर करेंगे। आज आपको पता है कि आज आपका चैप्टर क्या चल रहा है, एक बार जरा कमेंट में आप लोग बताएंगे। आपने देखा भी होगा थंबनेल पर लिखा हुआ है कि आज आपका चैप्टर क्या है बच्चा, ब्लड। ठीक है, आज हम बहुत सारी चीज़ों पर बात करेंगे कि आपका हाई बीपी क्या होता है, लो बीपी क्या होता है, बीपी के कारण किस तरह से आपको हार्ट अटैक आ सकते हैं, या बीपी के कारण आपके शरीर में और कौन कौन सी समस्याएं हो सकती हैं, ब्लड कैंसर आपको कैसे होता है, इन सब चीज़ों पर बच्चा आज हम डिटेल में बात करते आ, करेंगे और कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ में आज हम क्लास को आगे बढ़ाएंगे। ठीक है जी, एक बार ज़रा कमेंट करके कंफर्म कर दीजिए कि ऑडियो वीडियो सब कुछ ऑल ओके है। ओके बच्चा, चलो तो एक बार ज़रा हम अपनी क्लास का आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। ज़रा पहला क्वेश्चन क्या है कि ब्लड फेल्स टू क्लोट। देखो, जब भी कभी आपको चोट लगती है तो चोट लगने के कुछ समय के बाद ही आपका जो खून होता है वो जम जाता है, मतलब खून का थक्का जम जाता है। लेकिन हमारे शरीर के अंदर खून का थक्का नहीं जम सकता, क्योंकि ऑक्सीजन को कैरी करने का काम किसका होता है, ब्लड का ही होता है। ऑक्सीजन को कैरी करने का काम किसका होता है आपका भाई, ब्लड का होता है। तो डेफिनेटली हमारे शरीर के अंदर ऐसा कुछ ना कुछ होता है जो खून का थक्का बनने से रोकता है। तो यही आपसे पूछा गया है कि इनमें से वो कौन सा कंपोनेंट है जो हमारे शरीर के अंदर खून का थक्का जमने से रोकता है। बताइए, इनमें से वो कौन सा कंपोनेंट है जो हमारे शरीर का खून का, शरीर के अंदर खून का थक्का जमने से रोकता है। तो बच्चा कौन सा है आपका, हेपेरिन। हेपेरिन बच्चा आपका वो एलिमेंट है हमारे ब्लड के अंदर, वो कंपोनेंट है जो कि आपका खून का थक्का जमने से रोकता है। बाकी थ्रोम्बिन, ठीक है, प्रोथ्रोम्बिन, फिब्रिनोजन, फिब्रिन, ये सब वो प्रोटीन होते हैं जो खून का थक्का जमाने में मदद करते हैं, लेकिन कब, चोट लगने के बाद या जब आपका ब्लड फ्लो करता है। हिरुडिन जो ये बच्चा आपको यहाँ पर एक दिखाई दे रहा है, जिन लोगों में हेपेरिन की कमी हो जाती है, जिन लोगों में हेपेरिन की कमी हो जाती है, मतलब यदि उनके शरीर के अंदर ब्लड क्लोट होना शुरू हो जाए तो आपकी जो जोक होती है, जोक यानी जो आपकी लीच होती है, उसका जो सलाइवा होता है, जो लार होता है उसका उसका जो सलाइवा होता है, वहां से बच्चा आपका इस हिरुडिन को हम लोग बनाते हैं। और जिन लोगों में हेपेरिन की कमी होती है उन लोगों में ये हिरुडिन इंसर्ट कराया जाता है ब्लड के अंदर, जो कि ब्लड क्लोटिंग को रोकता है हमारे शरीर के अंदर, जो कि ब्लड क्लोटिंग को रोकता है हमारे शरीर के अंदर। हीमोग्लोबिन में धातु होता है, बताइए हीमोग्लोबिन के अंदर इनमें से कौन सा धातु पाया जाता है? हीमोग्लोबिन के अंदर इनमें से कौन सा धातु पाया जाता है बताइए। Haemoglobin contains the metal copper, myoglobin या फिर बच्चा आपका आयरन या मैग्नीशियम। हीमोग्लोबिन के अंदर इनमें से कौन सा धातु होता है बताइए।
बिल्कुल, तो हीमोग्लोबिन के अंदर आपका देखो हीमोग्लोबिन ये आपका दो शब्दों से मिलकर बना है, एक हीमो और दूसरा आपका ग्लोबिन। हीमो शब्द का मतलब होता है आपका आयरन और ग्लोबिन का मतलब होता है आपका प्रोटीन। ओके जी, आयरन यानी, और आयरन भी किस फॉर्म में होता है? फेरस फॉर्म में होता है। तो आपके हीमोग्लोबिन के अंदर क्या पाया जाता है? आयरन पाया जाता है। इसका काम क्या होता है? ये हमारे शरीर में ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट करने का काम करती है। ये हमारे शरीर में ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट करने का काम किसका होता है? हीमोग्लोबिन का ही होता है। चलो जी आगे बढ़ते हैं जरा एक बार। The pH of human blood, the pH of human blood बताइए, मानव रक्त का पीएच कितना होता है? मानव रक्त का पीएच कितना होता है? The pH of human blood, the pH of human blood. बिल्कुल, तो देखो बच्चा pH of human blood is what 7.4। अब 7.4 से आप क्या निष्कर्ष निकालोगे कि जो पीएच होता है वो कैसा होता है बच्चा? नेचर में आपका यानी बेसिक होता है। जो हमारा खून होता है, यदि आपसे पूछा जाए कि इसका नेचर कैसा होता है, एसिडिक होता है या बेसिक होता है, तो आप लोग क्या आंसर लगाओगे? ये बेसिक प्रकृति का होता है, ये आपका क्षारीय प्रकृति का होता है। आगे बढ़ते हैं, निम्न में से कौन सा एंजाइम रक्त के जमावट में सहायक है? इनमें से कौन सा एंजाइम है जो खून का थक्का जमाने में मदद करता है? इनमें से कौन सा एंजाइम है जो खून का थक्का जमाने में मदद करता है, बताइए। और सारे बच्चे आंसर देने की कोशिश करेंगे। इनमें से कौन सा एंजाइम है जो खून का थक्का जमाने में मदद करता है? आपका बच्चा पैप्सिन। कौन सा है बच्चा? पैप्सिन आपका वो एंजाइम है जो खून का थक्का जमाने में मदद करता है। किस कशेरुकी में ऑक्सीजन युक्त और ऑक्सीजन रहित ब्लड आपस में मिक्स होते रहते हैं, बताइए। किस कशेरुकी में ऑक्सीजन युक्त और ऑक्सीजन रहित रक्त जो है बच्चा आपका, यानी ऑक्सीजनेटेड ब्लड और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, इनमें से किसके अंदर मिक्स होते रहते हैं? ऑक्सीजनेटेड और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड इनमें से किसके अंदर आपके मिक्स होते रहते हैं? तो आपके जो एम्फीबियंस होते हैं इनमें आपका तीन चैम्बर का हार्ट पाया जाता है। कितना? तीन चैम्बर का हार्ट पाया जाता है, यानी दो ओरेकल और एक वेंट्रिकल। तो यहाँ पर आपका ऑक्सीजनेटेड और डीऑक्सीजनेटेड यानी शुद्ध और अशुद्ध रक्त आपस में मिक्स होते रहते हैं। तो सही आंसर होगा एम्फीबियंस। मछलियों में यदि पूछे तो दो चैम्बर का हार्ट होता है, बर्ड्स में चार चैम्बर का होता है और मैमल्स में आपका चार चैम्बर का हार्ट पाया जाता है। मछलियों में आपके एक्सेप्शन है क्या बच्चा? डॉल्फिन और वेल। डॉल्फिन और वेल में आपका चार चैम्बर का हार्ट होता है, ये आप लोग याद रखेंगे। चार चैम्बर का हार्ट पाए जाने के कारण ही हम इसको किसमें रखते हैं? आपका मैमल्स में रखते हैं। किसमें? मैमल्स में रखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The term R H factor refers to, सिर्फ आर एच की फुल फॉर्म पूछी है आपसे, बताइए, सिर्फ आर एच की फुल फॉर्म पूछी है यहाँ पर आपसे। The term R H factor refers to, R H की फुल फॉर्म बताइए फटाफट, बहुत इजी क्वेश्चन है, एटलीस्ट इस क्वेश्चन का आंसर आप सबका आना चाहिए। R H factor refers to is what आपका रीसस फैक्टर। क्या बच्चा आपका रीसस फैक्टर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किसी भी अडल्ट पुरुष के अंदर आरबीसी की संख्या कितनी हो सकती है? किसी भी अडल्ट पुरुष के अंदर आरबीसी की संख्या कितनी होती है? साढ़े पांच मिलियन, पांच मिलियन, चार मिलियन या फिर बच्चा आपकी साढ़े चार मिलियन या फिर आपकी साढ़े चार मिलियन। आरबीसी की संख्या बताइए कितनी होती है? आरबीसी की संख्या किसी भी अडल्ट के अंदर होती है आपकी पांच मिलियन और फीमेल में होती है साढ़े चार मिलियन। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए होता है बच्चा क्योंकि फीमेल के अंदर एक लीटर, लगभग एक लीटर खून की कमी होती है आपके किसके, मेल्स के कंपैरिजन में, तो इसीलिए आरबीसी की संख्या में भी कमी होती है। ओके, यदि आपसे पूछा जाए कि आरबीसी का दूसरा नाम क्या होता है, क्योंकि इस तरह के क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं, तो इसका दूसरा नाम होता है आपका एरिथ्रोसाइट। क्या होता है बच्चा इसका दूसरा नाम आपका क्या होता है? एरिथ्रोसाइट होता है। चलिए जी अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार। Which is the anticoagulant substance in blood? बताइए, which is the anticoagulant substance in blood? इनमें से कौन सा आपका एंटीकोगुलेंट पदार्थ है, यानी एंटीकोगुलेंट कि जो खून का थक्का जमने में मदद ना करता हो, जो खून का थक्का जमने में मदद ना करता हो। तो बच्चा देखो अभी मैंने आपको बताया था fibrin, fibrinogen, thrombin, prothrombin, haemoglobin, albumin, ठीक है, आपका इम्यूनोग्लोबिन, ये सब के सब वो प्रोटीन्स होते हैं हमारे खून के अंदर जो खून का थक्का जमाने में मदद करते हैं, जो खून का थक्का जमाने में मदद करते हैं। और यहाँ क्वेश्चन पूछा गया है कि इनमें से वो कौन सा कंपोनेंट है जो खून का थक्का जमाने में मदद नहीं करता, तो आपका आंसर क्या होगा? नन ऑफ the above, यानी इनमें से तो ऐसा कोई नहीं है जो खून का थक्का जमाने में मदद ना करता हो। चलो जी आगे बढ़ते हैं। मानव रक्त का लाल रंग क्यों होता है? कभी आपने सोचा हमारे ब्लड का कलर रेड ही क्यों है? और मुझे पता है आप सब लोग इसका क्या आंसर करोगे, I know very well कि आप सबका आंसर क्या आने वाला है, बट फिर भी मैं आपसे पूछना चाहती हूँ कि हमारे खून का रंग लाल क्यों है?
सफेद क्यों नहीं है, काला क्यों नहीं है, पीला क्यों नहीं है, नीला क्यों नहीं है, क्यों है हमारे ब्लड का कलर रेड ही क्यों है? हम्म चलिए जी आंसर कीजिए पहले। देखो बच्चों का आंसर आना शुरू हो गया, मैम हीमोग्लोबिन के कारण, बिल्कुल सही है। अगर मैं आपसे बोलूं कि हीमोग्लोबिन का तो रेड कलर होता ही नहीं है, अब बताइए हीमोग्लोबिन का तो रेड कलर होता ही नहीं है, हीमोग्लोबिन का कलर होता है आपका एक्चुअली में पर्पल, ये बैंगनी रंग का होता है। हीमोग्लोबिन जो है ना ये आपका बैंगनी रंग का होता है। बताइए अब बताइए हमारे खून का रंग लाल क्यों है? मायोग्लोबिन नहीं, गलत हो गया आपका आंसर। हीमोग्लोबिन बैंगनी रंग का है तो फिर हमारे खून का रंग लाल क्यों है? देखो हीमोग्लोबिन का एक्चुअल कलर होता है आपका बैंगनी, लेकिन यहां पर बच्चा इसमें हीमोग्लोबिन में आपका आयरन पाया जाता है और जैसे जैसे आयरन में, आयरन भी फेरस की फॉर्म में पाया जाता है, इसमें जैसे जैसे ऑक्सीजन रिएक्ट करती जाएगी, जैसे जैसे बच्चा इससे ऑक्सीजन आकर आपकी मिक्सअप होती जाएगी, ये धीरे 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 अपना कलर रेड में परिवर्तित कर लेता है। बट यदि हीमोग्लोबिन का एक्चुअल कलर पूछा जाए तो बैंगनी रंग का होता है, लेकिन जैसे जैसे इसमें आपकी ऑक्सीजन मिलती जाएगी ये रेड कलर में परिवर्तित होता जाता है। यही कारण होता है कि हमारी आरबीसी का कलर रेड होता है और आरबीसी रेड होने के कारण ब्लड का कलर जो होता है वो रेड होता है। यदि कॉकरोच के खून का रंग आपसे पूछा जाए कि कॉकरोच के खून का रंग कैसा होता है बताइए, तो कॉकरोच के खून का रंग आपका कैसा होता है? सफेद होता है, क्योंकि उसमें आपके हीमोलिम्फ पाए जाते हैं। ऑक्टोपस के खून का रंग कैसा होता है? तो आप याद रखेंगे नीला होता है। क्यों? क्योंकि उसमें आपका हीमोसाइनिन पाया जाता है, क्योंकि उसमें आपका क्या पाया जाता है? हीमोसाइनिन पाया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार। रक्त वाहिकाओं में रुधिराणु से रहित भाग को क्या कहेंगे? या फिर इस क्वेश्चन को मैं और आसान करती हूँ, यदि आपके यदि आपके ब्लड में से यदि आपके ब्लड में से मैंने सारी ब्लड सेल्स को बाहर निकाल दिया, सारी की सारी ब्लड सेल्स को बाहर निकाल दिया, तो बताओ जो आपका रिमेनिंग पार्ट होगा वो इनमें से कौन सा होगा? टिश्यू, प्लाज्मा, सीरम या लिम्फ? बताइए। यदि आपसे कोई ये पूछे कि ब्लड हमारे शरीर का कैसा ऑर्गन है, तो बताइए। यदि मैं आपसे पूछूं कि ब्लड हमारे शरीर का कैसा ऑर्गन है, तो आप लोग मुझे बोलोगे कि मैम आपका क्वेश्चन ही गलत है, क्योंकि ब्लड हमारे शरीर में कोई ऑर्गन होता ही नहीं है, ब्लड एक टिश्यू है। ब्लड क्या है बच्चा? एक टिश्यू है, ये आपका एक ऊतक होता है। क्योंकि देखो सिंपल सी बात है, ग्रुप ऑफ सेल्स को हम लोग क्या बोलते हैं? टिश्यू बोलते हैं। ग्रुप ऑफ सेल्स को हम लोग क्या बोलते हैं बच्चा? आपका टिश्यू बोलते हैं। तो ये जो होता है आपका एक टिश्यू होता है, ऊतक होता है, ना कि कोई अंग होता है। यदि आप यदि आपसे पूछा जाए ब्लड किस किस से मिलकर बना है, तो आप बोलोगे प्लाज्मा से, और किससे बच्चा? ब्लड सेल्स से। अब ये ब्लड सेल्स कौन कौन सी हैं हमारे खून के अंदर, ये ब्लड सेल्स कौन कौन सी हैं? तो आप लोग आंसर लगाओगे मैम ये आरबीसी है, डब्ल्यूबीसी है और प्लेटलेट्स हैं, और प्लेटलेट्स हैं, और प्लेटलेट्स हैं। ठीक है बच्चा, क्लियर। तो यानी यदि तुम ब्लड में से ब्लड सेल्स को माइनस कर दो, यही तो क्वेश्चन पूछा गया है ना कि यदि मैं ब्लड में से ब्लड सेल्स को माइनस कर दूं तो रिमेनिंग पार्ट बचेगा आपका प्लाज्मा। रिमेनिंग पार्ट आपका क्या बचेगा? प्लाज्मा बचेगा। दूसरा क्वेश्चन, यदि मैं इस प्लाज्मा से यदि मैं इस प्लाज्मा से सारे क्लोटिंग फैक्टर हटा दूं या फिर मैं ब्लड के अंदर से सारे क्लोटिंग फैक्टर माइनस कर दूं, तो खून का वो हिस्सा जो कभी नहीं जमता, खून का वो हिस्सा जो कभी नहीं जमता क्या कहलाता है? सीरम कहलाता है। क्या कहलाता है बच्चा आपका? सीरम कहलाता है। ठीक है, चलो। बहुत ऊंचाई पर जाने पर मानव शरीर में लाल रक्त कणिकाएं increase in size, decrease in size, increase in number या डिक्रीज इन नंबर, बताइए। बहुत ऊंचाई पर जाने पर मानव शरीर में लाल रक्त कणिकाओं में साइज में वृद्धि होती है या साइज में कमी होती है या फिर संख्या में वृद्धि होती है और या फिर आपकी संख्या में कमी हो जाती है, बताइए। बिल्कुल, तो क्या होता है बच्चा? Increase in number, increase in number, size नहीं बढ़ेगा बेटा, साइज वही रहेगा लेकिन नंबर में, संख्या में आपकी वृद्धि होनी शुरू हो जाती है। कौन सी रक्त कणिकाएं रोग यानी बीमारियों के खिलाफ लड़ने में हमारे शरीर में मदद करती हैं? इनमें से कौन सी रक्त कणिकाएं बीमारियों से लड़ने में हमारे शरीर में मदद करती हैं, बताइए। या कौन सी ब्लड सेल्स हमारे शरीर में रुधिर कोशिकाएं बीमारियों से लड़ने में मदद करती हैं? बीमारियों से लड़ने में मदद करती हैं आपकी डब्ल्यूबीसी। और डब्ल्यूबीसी का दूसरा नाम क्या होता है? ल्यूकोसाइट। क्या बच्चा? ल्यूकोसाइट। इस ल्यूको शब्द का मतलब होता है व्हाइट और साइट का मतलब होता है आपका सेल। क्लियर? तो ल्यूकोसाइट्स आपकी वो कोशिकाएं होती हैं जो हमारे शरीर की बीमारियों से लड़ने में मदद करती हैं। लाल रक्त कोशिकाओं का निर्माण कहाँ पर होता है? या मेरा दूसरा क्वेश्चन है, हमारे शरीर में ब्लड फॉर्मेशन कहाँ होता है, खून कहाँ पर बनता है, बताइए।
हमारे शरीर के अंदर खून कहाँ पर बनता है? मैम एमटीएस का नोटिफिकेशन क्यों नहीं आया, आज 18 जनवरी हो गई है। देखो भाई, आपका कैलेंडर में लिखा हुआ था 17 जनवरी, अब कोई ना कोई अपडेट हो रही होगी। जैसे आपको पता है कि सीजीएल का भी देखो लेट हुआ था, है ना, तो कुछ ना कुछ अपडेट आपका चल रहा होगा, इसीलिए बच्चा आपका लेट हो रहा है, कुछ ना कुछ अपडेट वो लोग कर रहे होंगे। अब वो अपडेट क्या है ये तो देखो एसएससी ही हमें बता सकते हैं। ओके, जो नहीं आया है आप लोग देखो वैकेंसी तो आएगी, इतना आप लोग मान के चला करो कि वैकेंसी तो आएगी ही, कब आएगी वो थोड़ा सा आगे पीछे हो सकता है, बट लेकिन जब वैकेंसी आएगी तो क्या मैं तैयार हूँ एग्जाम क्रैक करने के लिए, पहले आप लोग ये क्वेश्चन पूछा करो खुद से, तब आप लोग आगे बढ़ा करो। बिल्कुल, तो हमारे शरीर में यदि आपसे पूछा जाए कि ब्लड का फॉर्मेशन कहाँ होता है, बोन मैरो में। हो सकता है बहुत सारे बच्चों को यही नहीं पता हो कि अस्थि मज्जा क्या होता है, बोन मैरो क्या होता है। तो देखो हमारी ये जो हड्डी है, जिसे आप लोग सोचते हो कि ये खोखली है, इसमें दो टाइप का बोन मैरो होता है, एक होता है येलो बोन मैरो और एक होता है आपका रेड बोन मैरो। ठीक है, यहाँ पर ये जो रेड बोन मैरो होता है इसी के अंदर हमारे शरीर के जितनी भी ब्लड सेल्स होती हैं, या फिर आप लोग यूं कहिए कि ब्लड का फॉर्मेशन, क्योंकि बहुत बार यही क्वेश्चन पूछा जाता है कि खून कहाँ बनता है और ऑप्शन में आपको हड्डी दिया हुआ होता है। एक्चुअली में रेड बोन मैरो के अंदर blood cells RBC, WBC and platelets का फॉर्मेशन होता है। और यही क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि हमारे शरीर में आरबीसी कहाँ पर बनती है, तो आरबीसी कहाँ पर बनती है, आपकी बोन मैरो में बनती है। कहाँ? बोन मैरो में। निम्नलिखित में से कौन सा ऊतक का एक उदाहरण है, यानी इनमें से कौन सा एक एग्जाम्पल है किसका, टिश्यू का। किसका बच्चा आपका? टिश्यू का। ब्रेन, ब्लड, लीवर या स्टमक, बताइए। RRB ALP का फॉर्म कब तक आएगा? बच्चा यही मैंने आपको अभी समझाया विकास, मार्च या मई, लेट से लेट मई है, बट आप लोग तैयारी पर ज़्यादा फोकस करें क्योंकि जब भी कभी आपकी वैकेंसी आएगी दो महीने से ज़्यादा समय आपको नहीं दिया जाएगा तैयारी करने का। बिल्कुल, अभी मैंने आपको बताया ग्रुप ऑफ सेल्स को हम लोग क्या बोलते हैं, टिश्यू बोलते हैं, है ना। देखो हड्डियां भी आपका कोई अंग नहीं होती, वो भी एक टिश्यू ही होती हैं, क्योंकि वहां पर भी ग्रुप ऑफ सेल्स ही पाया जाता है। ब्लड के अंदर भी आपके ग्रुप ऑफ सेल्स ही पाए जाते हैं, इसलिए ये टिश्यू का एग्जाम्पल है, ना कि ऑर्गन का। ग्रुप ऑफ टिश्यूज को हम लोग क्या बोलते हैं, आपका ऑर्गन कहा जाता है, तो इसीलिए दोनों टिश्यू का आपका एग्जाम्पल है। हीमोग्लोबिन का एक महत्वपूर्ण घटक है, बताइए हीमोग्लोबिन इनमें से किस में पाया जाता है, हीमोग्लोबिन इनमें से किसके अंदर पाया जाता है, बताइए हीमोग्लोबिन इनमें से किसके अंदर पाया जाता है, हीमोग्लोबिन इनमें से किसके अंदर पाया जाता है?
तो हीमोग्लोबिन इनमें से किसके अंदर आपका पाया जाता है? रेड ब्लड सेल्स के अंदर, ठीक है। आरबीसी के अंदर बच्चा आपका हीमोग्लोबिन पाया जाता है। किसके अंदर आपका? आरबीसी के अंदर आपका हीमोग्लोबिन पाया जाता है। Metal present in blood is, बताइए रक्त में पाए जाने वाला धातु इनमें से कौन सा है? Metal present in blood is, अब देखो क्वेश्चन का लेवल थोड़ा सा इजी है, तो जिस जो क्वेश्चन कम से कम इजी हुआ करे उसका आंसर एटलीस्ट सारे बच्चे दिया करो, बिल्कुल। तो metal present in blood is what आपका बच्चा आयरन। कौन सा पाया जाता है आपका? हमारे खून के अंदर आयरन पाया जाता है। निम्न में से कौन सा एक ठंडा खून यानी कि आपका कोल्ड ब्लडेड एनिमल है? बताइए इनमें से कौन सा आपका एक कोल्ड ब्लडेड एनिमल है? बताइए इनमें से कौन सा आपका एक कोल्ड ब्लडेड एनिमल है? तो बच्चा टोर्टोइज यानी कछुआ जो है ये आपका एक कोल्ड ब्लडेड एनिमल है। इनमें से कौन सा आपका एक वार्म ब्लडेड एनिमल है? बताइए इनमें से कौन सा आपका एक वार्म ब्लडेड एनिमल है? इनमें से कौन सा आपका एक वार्म ब्लडेड एनिमल है? तो वार्म ब्लडेड एनिमल इनमें से कौन सा है आपका? बैट। हम लोग किस में आते हैं, कोल्ड या वार्म? कमेंट में बताएंगे आप लोग मुझे। हमारे शरीर के अंदर ब्लड शुगर लेवल कितना होता है? किसी भी हेल्दी पर्सन का ब्लड शुगर लेवल कितना होता है? ऑन एन एवरेज किसी भी हेल्दी पर्सन का ब्लड शुगर लेवल कितना होता है? बताइए। किसी भी हेल्दी पर्सन का ब्लड शुगर लेवल कितना होता है आपका? 120 से 150, ठीक है, 120 से 150। किसी भी हेल्दी पर्सन का खाना खाने से पहले आपने देखा होगा यदि किसी को शुगर होती है या डायबिटीज़ होती है तो डॉक्टर दो बार उसको आपका शुगर लेवल चेक करने के लिए बुलाते हैं। एक बार बोलते हैं सुबह खाली पेट आना, फिर बोलते हैं खाना खाइए अब घर पे जाकर, और चार घंटे बाद फिर से आना। यानी खाना खाने के बाद आपके शरीर में शुगर लेवल अलग होता है और खाना खाने से पहले अलग, है ना। क्योंकि शुगर क्या है, ग्लूकोज क्या है, एक कार्बोहाइड्रेट है। अब जो कार्बोहाइड्रेट आपने इनटेक किया है अपनी बॉडी के अंदर, डॉक्टर ये चेक करना चाहता है कि वो कितना आपके शरीर में जो आपके एक तरह से पॉलीसैकेराइड्स में कितना कन्वर्ट हो पाता है। नहीं हो पा रहा है तो मतलब ब्लड में ही वो आपका घूमता रहता है। तो खाली पेट हमारे शरीर में आपका शुगर लेवल कितना होता है, किसी भी हेल्दी पर्सन की बात की जा रही है, खाली पेट होता है 80 से 100। खाली पेट कितना होना चाहिए आपका? 80 से 100 mg पर डेसीलीटर होना चाहिए। बताइए बीपी को नापने वाला उपकरण इनमें से कौन सा है? हमारे शरीर में इनमें से वो कौन सा इंस्ट्रूमेंट है जिससे हम बीपी को मेजर करते हैं, जिससे हम बीपी को मेजर करते हैं? बताइए।
इनमें से किससे हम लोग, बिल्कुल, तो स्फैग्नोमैनोमीटर, स्फैग्मोमैमोमीटर, ठीक है, स्फैग्मोमैमोमीटर से हम लोग किसको नापते हैं आपका बच्चा? बीपी को नापते हैं। ओके, स्फैग्मोमैमोमीटर आपका वो यहाँ पर इंस्ट्रूमेंट है जिससे हम बीपी को नापते हैं। बैरोमीटर दाब के लिए, स्पायरोमीटर आपकी सांस को नापने के लिए, और हीमोसाइटोमीटर किस, जिससे बच्चा हम लोग क्या नापते हैं आपका, जो आपके शरीर में जो ब्लड सेल्स का फॉर्मेशन होता है उसको नापते हैं हीमोसाइटोमीटर से। An instrument of measuring blood pressure is called, रक्तचाप को मापने के लिए इनमें से हम किसका इस्तेमाल करते हैं? अच्छा, ये तो क्वेश्चन आपका रिपीट हो गया है, चलो कोई नहीं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Hypertension is the term used for, hypertension is the term used for, बताइए, hypertension is the term used for, hypertension is the term used for, उच्च रक्तचाप के लिए हम इनमें से किस शब्द का इस्तेमाल करते हैं या उच्च रक्तचाप इनमें से किसके लिए इस्तेमाल किया जाता है? तो इंक्रीज इन ब्लड प्रेशर। देखो हाइपर शब्द यदि कहीं पर दिखाई दे तो समझ जाना किसी चीज में वृद्धि की बात की जा रही है, किसी चीज में वृद्धि की बात की जा रही है। और टेंशन, टेंशन में तुम्हारा क्या बढ़ता है? ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है। तो increase in blood pressure, hypertension किसके लिए? इंक्रीज इन ब्लड प्रेशर। किसी भी हेल्दी पर्सन का कितना होता है आपका? 80 से 120, ठीक है, M M of H G, M M of H G, ठीक है, जिसको आम भाषा में कहते हैं कि भैया नीचे वाला बीपी 80, ऊपर वाला 120 होना चाहिए। जिसको हाइपरटेंशन होता है उसका आपका बच्चा 100 और 150, यदि 100 और 150 है तो हम लोग क्या बोल देंगे, बोलेंगे उसको कि भाई आपका हाइपरटेंशन है। यदि किसी का लो बीपी है तो उसको क्या होता है 60 और 80, यदि 60 और 80 होता है उसका बीपी तो हम क्या बोलते हैं कि भाई आपको क्या है, हाइपोटेंशन है, आपको हाइपोटेंशन है। चलो, मानव रक्त में शर्करा की बड़ी मात्रा है। हमारे शरीर के अंदर, हमारे शरीर के अंदर ब्लड के अंदर इनमें से कौन सा, कौन सा शुगर पाया जाता है? सुक्रोज, ग्लूकोज, फ्रक्टोज या लैक्टोज? हमारे शरीर के अंदर इनमें से कौन सा शुगर पाया जाता है बताइए? हमारे शरीर के अंदर इनमें से कौन सा शुगर पाया जाता है? तो बिल्कुल हमारे शरीर के अंदर इनमें से कौन सा आपका शुगर पाया जाता है बच्चा? ग्लूकोज पाया जाता है। कौन सा पाया जाता है बच्चा आपका? ग्लूकोज पाया जाता है। चलो आगे बढ़ते हैं। Hypoglycaemia is refers to, hypoglycaemia. अब देखो क्वेश्चन में ही आपका आंसर छिपा हुआ है, मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया, कहीं पर भी यदि तुम्हें हाइपर शब्द दिखाई दे तो मतलब इंक्रीज हुआ है, और यदि हाइपो शब्द दिखाई दे तो मतलब उस चीज में किसी चीज में कमी आई है। तो हाइपोग्लाइकेमिया।
ग्लाइकेमिया से आप लोग अंदाजा लगाएंगे कुछ ग्लूकोज के रिगार्डिंग बात करेगा भाई। देखो आपसे एग्जामिनर, यानी यदि आपके शरीर में लो शुगर लेवल है, वैसे तो देखो तीनों ऑप्शन ही उसने हाई हाई दिए हैं तो ये तो पहले ही कट गए, यानी आपके शरीर में यदि ब्लड के अंदर शुगर लेवल कम हो जाए तो हम आपको क्या बोलेंगे कि आपको हाइपोग्लाइकेमिया है, आपको हाइपोग्लाइकेमिया है। पहली बार रक्त परिसंचरण के बारे में बताने वाले वैज्ञानिक कौन थे? The scientist who explained about blood circulation for the first time was Antony van Leeuwenhoek, William Harvey, Gregor Mendel या रोनाल्ड रोस, या रोनाल्ड रोस, बताइए। तो देखो हमारे शरीर में डबल सर्कुलेटरी सिस्टम पाया जाता है, यानी दो बार हमारे शरीर के अंदर ब्लड हार्ट में एंटर करता है और दो ही बार बाहर निकलता है। ये बात किसने बताई थी? आपके विलियम हार्वे ने। ये बात किसने बताई थी? विलियम हार्वे ने। एवी ल्यूवेनहोक ने किया था आपके बैक्टीरिया की खोज, और साथ ही साथ यदि पूछा जाए कि लिविंग सेल्स की खोज किसने की, जीवित कोशिकाओं की खोज भी बच्चा इन्होंने ही की, जीवित कोशिकाओं की खोज भी बच्चा इन्होंने ही की। ग्रीगोर मेंडल ने की थी आपकी, इसको हम बोलते हैं फादर ऑफ जेनेटिक्स। इनको हम क्या बोलते हैं? फादर ऑफ जेनेटिक्स, क्योंकि जेनेटिक्स जीन्स के बारे में पूरी डिटेल्ड नॉलेज देने वाले हमें कौन थे बच्चा? आपके ग्रीगोर मेंडल साहब ही थे। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। उस रक्त वाहिका का क्या नाम है जो यकृत यानी लीवर के पास ऑक्सीजन युक्त रक्त पहुंचाती है? Coronary artery, pulmonary artery, carotid artery या हेपेटिक आर्टरी, या हेपेटिक आर्टरी, बताइए। The blood vessels which carries oxygenated blood to the liver is, to the liver is, okay. तो क्या बच्चा आपकी देखो लीवर शब्द यदि तुम्हें कहीं पर दिखाई दे तो हेपेटिक शब्द ढूंढना। देखो यदि आपसे लंग्स के रिगार्डिंग कोई बात करेगा तो पल्मोनरी शब्द ढूंढना, यदि आपसे लीवर के रिगार्डिंग कोई बात करेगा तो हेपेटिक शब्द ढूंढना, किडनी के रिगार्डिंग कोई बात करेगा तो रनाल शब्द ढूंढने की कोशिश करना, खोपड़ी के रिगार्डिंग कोई बात करेगा तो कैरोटिड शब्द ढूंढने की कोशिश करना, ठीक है। ये कुछ ट्रिक्स होती हैं जो आपको एग्जाम में काम आएंगी। कोरोनरी मतलब हार्ट के रिगार्डिंग कोई ना कोई आपसे बात की जाएगी। तो हेपेटिक आर्टरी, क्योंकि आर्टरीज में आपका कैसा ब्लड होता है? ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है। तो हेपेटिक आर्टरी आपकी वो आर्टरी होती है जो हमारे लीवर के पास में शुद्ध रक्त को लेकर जाती है। कैरोटिड किसके पास? खोपड़ी के पास में। पल्मोनरी आर्टरी ये एक्सेप्शन होता है, सारी आर्टरीज में आपका कैसा रहता है? शुद्ध रक्त रहता है, लेकिन पल्मोनरी आर्टरी आपका अशुद्ध रक्त रखती है और ये किसको लेके जाती है रक्त को? किसके पास लेके जाती है रक्त को? लंग्स के पास, ठीक है। और कोरोनरी आर्टरी आपका यहाँ पर हार्ट से रिलेटेड होगा ये।
चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार। निम्न में से कौन सी बीमारी रुधिर के साथ आ सकती है? इनमें से कौन सी बीमारी है जो हमारे शरीर में रुधिर के साथ आ सकती है? कौन सी बीमारी है जो रुधिर के साथ आपकी आ सकती है बच्चा? HIV। कौन सी है बच्चा आपकी? HIV आपकी वो डिजीज होती है जो हमारे शरीर में किसके साथ में बच्चा आपकी रुधिर के साथ में आ सकती है। Okay clear. HIV basically देखो HIV आपके एक वायरस का नाम होता है, ठीक है, ह्यूमन इम्यूनो डेफिशिएंसी वायरस। इसके कारण जो बीमारी होती है वो होती है एड्स, जो आपकी ब्लड के जरिए फैल सकती है। यदि किसी इंसान को आपका एड्स है और उसका खून यदि आप में चढ़ा दिया जाए तो आपको एड्स हो सकता है, आपको एड्स हो सकता है। फुल फॉर्म होती है एड्स की acquired immuno deficiency syndrome. Hepatitis भी बच्चा आपकी वायरस से ही होने वाली बीमारी है जो हमारे शरीर में लीवर को अफेक्ट करती है। टाइफाइड एक बैक्टीरिया से होने वाली बीमारी है जिसको हम लोग मियादी बुखार भी बोलते हैं। सैल्मोनेला टाइफी नाम के बैक्टीरिया से ये बीमारी होती है। और मलेरिया एक प्ला एक प्रोटोजोआ से होने वाली बीमारी है। और किस प्रोटोजोआ से? प्लाज्मोडियम। किससे? प्लाज्मोडियम से होती है। चलो, haematopoiesis takes place in. Haematopoiesis का मतलब होता है हमारे शरीर में ब्लड सेल्स का फॉर्मेशन, यानी हमारे शरीर में हेमेटोपोइसिस इनमें से कहाँ पर होता है? लंग्स में, पैनक्रियाज में, लीवर में या बोन मैरो में। एसएससी एमटीएस का फॉर्म कब तक आएगा? एसएससी एमटीएस का फॉर्म बच्चा देखो आना चाहिए, हम लोग भी आपकी तरह ही उम्मीद पर लगे हुए हैं। ओके, जब आएगा तो हम लोग खुद कल मतलब रात 12 बजे तक हमने इंतज़ार किया ऑफिस में ही कि जैसे ही आपका फॉर्म आएगा तो आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कराने के लिए, बट जब 12 बज गए फिर उसके बाद हम लोग घर चले गए कि भाई शायद अब आज नहीं आएगा। ठीक है, चलो, तो हीमेटोपोइसिस का मतलब होता है ब्लड सेल्स फॉर्मेशन, और हमारे शरीर में ब्लड सेल्स फॉर्मेशन कहाँ? बोन मैरो, और बोन मैरो में भी कौन सा? रेड बोन मैरो के अंदर ये ब्लड सेल्स फॉर्मेशन होता है। मानव शरीर की सबसे बड़ी धमनी इनमें से कौन सी है? मानव शरीर की सबसे बड़ी धमनी हमारे शरीर में कौन सी है बताइए। हिंदी मीडियम वाले बच्चे इस क्वेश्चन को एक सेकंड में सॉल्व कर देंगे, है ना, क्योंकि हिंदी मीडियम वाले बच्चों के लिए बहुत आसान हो गया, ऑप्शन में ही दिख रहा है बिल्कुल। सबसे बड़ी धमनी यानी सबसे बड़ी आर्टरी हमारे शरीर में कौन सी होती है? आयोटा होती है। कौन सी होती है बच्चा आपकी? आयोटा होती है। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से कौन हीमोफीलिया का लक्षण है? निम्न में से कौन हीमोफीलिया का एक लक्षण है?
बिल्कुल, तो हीमोफीलिया का लक्षण क्या होता है? No clotting of blood, no clotting of blood, यानी जिसमें आपका खून का थक्का नहीं जमता, जिसमें आपका बच्चा खून का थक्का नहीं जमता, उसको हम लोग क्या बोलते हैं बच्चा आपका कि इसको हीमोफीलिया है। हीमोफीलिया आपकी एक जेनेटिक डिजीज है। क्या है बच्चा? ये आपकी एक जेनेटिक डिजीज है, यानी यदि आपके पेरेंट्स को हीमोफीलिया है तो आपको भी हीमोफीलिया होने के पूरे पूरे चांसेस चांसेस होते हैं। हमारे शरीर के अंदर दो फैक्टर होते हैं, फैक्टर एट और फैक्टर नाइन। यदि इन दोनों में से कोई भी फैक्टर आपका ब्लड के अंदर एक्सेप्ट आपका एब्सेंट है तो आपको हीमोफीलिया होने के चांसेस होते हैं। निम्न में से किसके साथ हीमोग्लोबिन की सांद्रता उच्चतम है? निम्न में से किसके साथ हीमोग्लोबिन की सांद्रता उच्चतम है, बताइए। सांद्रता, या फिर आप लोग ये बोलिए कि इनमें से किसके अंदर आपका हीमोग्लोबिन बहुत तेजी से घुल जाता है? इनमें से किसके अंदर हीमोग्लोबिन आपका बहुत तेजी से घुल जाता है, बताइए। किसके अंदर हीमोग्लोबिन बहुत तेजी से घुलता है? तो आपने सुना होगा कि हमें कभी भी बंद कमरे के अंदर अंगीठी जलाकर नहीं सोना चाहिए। हमें कभी भी बंद कमरे के अंदर अंगीठी जलाकर नहीं सोना चाहिए। उसका एक रीज़न होता है, उसका एक रीज़न होता है क्योंकि कार्बन मोनोऑक्साइड बननी शुरू हो जाती है। ऑक्सीजन की कमी से जब कार्बन जलेगा तो आपका कार्बन मोनोऑक्साइड बनाएगा, और कार्बन मोनोऑक्साइड में क्या होता है बच्चा आपका, हमारा जो जो हीमोग्लोबिन होता है हमारे शरीर के अंदर जो कार्बन डाइऑक्साइड जाएगी उसमें वो जल्दी जल्दी घुलना शुरू हो जाता है। इसीलिए हम इसको दम घोटू गैस या मीठी गैस भी कहते हैं। धीरे धीरे सोते सोते ही इंसान की बहुत बार मृत्यु हो जाती है। किसके कारण? कार्बन मोनोऑक्साइड के कारण। Contraction of heart is known as, contraction of heart आपको मैंने कल की क्लास में बताया था कि आपकी जो हार्ट बीट बनती है ये किससे बनती है? हार्ट के कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स करने से, है ना। तो आपको मैंने ट्रिक भी बताई थी कि आप लोगों को याद करना है डी आर, डी आर यानी हार्ट के अंदर सिस्टोल और डायस्टोल होते हैं। डायस्टोल का मतलब होता है जब आपका हार्ट रिलैक्स करेगा, क्या क्या करेगा? रिलैक्स करेगा, जिसमें समय लगता है पॉइंट फाइव सेकेंड का, ओके, पॉइंट फाइव सेकेंड का। और बच्चा सिस्टोल का मतलब होता है जब आपका हार्ट कॉन्ट्रैक्ट करेगा। कॉन्ट्रैक्ट मतलब क्या होगा भाई? दबाव पड़ेगा, जिसमें समय लगता है पॉइंट थ्री सेकेंड का, पॉइंट थ्री सेकेंड का। तो ये दोनों मिलकर, एक डायस्टोल और सिस्टोल मिलकर आपकी एक हार्ट बीट बनाते हैं, आपकी एक हार्ट बीट बनाते हैं। यानी एक हार्ट बीट बनने में कितनी देर का समय लगता है आपका? मात्र पॉइंट एट सेकेंड, मात्र पॉइंट एट सेकेंड का समय लगता है आपकी एक हार्ट बीट बनने में। निम्नलिखित में से कौन सा हीमोग्लोबिन का एक प्राथमिक कार्य है? निम्नलिखित में से कौन सा हीमोग्लोबिन का एक प्राथमिक कार्य है, बताइए।
हीमोग्लोबिन का मुख्य कार्य इनमें से कौन सा है? हीमोग्लोबिन का मुख्य कार्य इनमें से कौन सा है आपका? To transport oxygen, to transport oxygen, ठीक है। ऑक्सीजन को कैरी करने का, ऑक्सीजन को कैरी करने का काम हमारे शरीर में किसका होता है? आपका हीमोग्लोबिन का होता है। इनमें से निम्न रक्त कणिकाओं में से कौन सा रक्त स्कंदन के लिए अनिवार्य है? इनमें से कौन सी ब्लड सेल्स हैं जो हमारे शरीर में ब्लड क्लोटिंग में मदद कर सकती हैं? कौन सी ब्लड सेल्स हैं जो हमारे शरीर में ब्लड क्लोटिंग में मदद कर सकती हैं, बताइए। ब्लड क्लोटिंग में कौन मदद करती हैं बच्चा? आपकी प्लेटलेट्स। कौन मदद कर सकती हैं? हमारे शरीर में जो प्लेटलेट्स होती हैं वो ब्लड क्लोटिंग में आपकी मदद करती हैं। नहीं, प्लेटलेट्स करती हैं बच्चा। यदि सेल्स में पूछेगा तो प्लेटलेट्स ब्लड क्लोटिंग में मदद करती हैं। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। शरीर का कौन सा अंग कभी विश्राम नहीं करता? कभी विश्राम नहीं करता। शरीर का कौन सा अंग कभी विश्राम नहीं करता यानी रेस्ट नहीं करता है? इनमें से कौन सा? याद रखना ऑप्शन के हिसाब से आपको क्वेश्चन बढ़ाना है अपना। इनमें से कौन सा अंग है जो हमारे शरीर में कभी भी आराम नहीं करता? तो बच्चा हार्ट जो होता है आपका। हालांकि एक सिस्टोल और एक डायस्टोल के बीच में जो आपका समय होता है, ठीक है, यानी पॉइंट टू सेकेंड के लिए आपका हार्ट रेस्ट करता है एक्चुअल में, बट एग्जामिनर आपको ऑप्शन नहीं देगा, तो इसीलिए आपको लगाकर आना है। आपको यही मानना है कि हमारा हार्ट कभी भी रेस्ट नहीं करता, काम करता रहता है। निम्न में से कौन रक्तचाप से संबंधित है, या इनमें से कौन सी ऑर्गन है, इनमें से कौन सा ऑर्गन है जो हमारे शरीर में ब्लड प्रेशर को रेगुलेट करने में मदद करता है? इनमें से कौन सा ऑर्गन है जो हमारे शरीर के अंदर ब्लड प्रेशर को रेगुलेट करने में मदद करता है? तो आपकी एड्रीनल ग्लैंड यानी अधिवृक्क ग्रंथि जो किडनी के ऊपर पाई जाती है और संख्या में दो होती हैं, ये हमारे शरीर में ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने में मदद करती हैं। इनको हम इमरजेंसी ग्लैंड के नाम से भी जानते हैं क्योंकि इमरजेंसी आपातकालीन समय में ये ग्रंथियां हमारे शरीर में काम करती हैं। रक्त का थक्का जमाने में मदद करने वाला विटामिन इनमें से कौन सा है? हमारे शरीर में इनमें से कौन सा विटामिन है जो ब्लड क्लोटिंग में मदद करता है? कौन सा विटामिन है जो ब्लड क्लोटिंग में मदद करता है, बताइए। तो कौन सा विटामिन है आपका? विटामिन के है जो हमारे शरीर में ब्लड क्लोटिंग में मदद करता है। विटामिन के का केमिकल नेम आपका क्या होता है? फाइलोक्विनाइन। क्या होता है बच्चा आपका? फाइलोक्विनाइन होता है। विटामिन ई का केमिकल नेम होता है आपका टोकोफेरोल।
विटामिन डी का केमिकल नेम होता है आपका कैल्सीफेरोल और विटामिन सी का केमिकल नेम होता है आपका एस्कोर्बिक एसिड, एस्कोर्बिक एसिड। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? ईसीजी किसके लिए किया जाता है? ब्रेन के लिए, हार्ट के लिए, फेफड़ों के लिए या किडनी के लिए? बताइए, हम जो ईसीजी कराते हैं वो ईसीजी किसके लिए कराते हैं? And ECG shows the functioning of the brain, heart, lungs या किडनी। बिल्कुल, ईसीजी आपका किसके लिए कराया जाता है? आपका हार्ट के लिए। What is the full form of ECG? फटाफट से कमेंट सेक्शन में आप लोग मुझे बताएंगे। मानव शरीर में अपर्याप्त रक्त की आपूर्ति को निम्न में से किस टर्म से हम लोग यहाँ पर बता सकते हैं? यानी यदि आपके शरीर में ब्लड में ब्लड की कमी हो जाए या इनसफिशिएंट ब्लड सप्लाई हो जाए तो उस टर्म को हम क्या बोलते हैं? इस्केमिया, हाइपरमिया, हीमोस्टेसिस या हैमरेज। यदि आपके शरीर में ब्लड की कमी या फिर यूं कहिए ब्लड सेल्स में कमी हो जाए, एक ही बात है आपकी। बताइए मैम, रिवीजन क्लास भी होती है बच्चा, यदि आपको ये क्वेश्चन आते हैं तो आपकी रिवीजन क्लास समझ लो, नहीं आते हैं तो फर्स्ट टाइम कर लो, है ना, वो तो एक ही बात है आपकी। तो बच्चा क्या आपका यदि आपके शरीर के अंदर ब्लड सेल्स में कमी हो जाए या ब्लड सप्लाई में कमी हो जाए तो इसको हम बोलते हैं एस्केमिया। हमारे शरीर में ब्लड प्रेशर लेवल, किसी भी हेल्दी पर्सन का ब्लड प्रेशर कितना होता है? किसी भी हेल्दी पर्सन का ब्लड प्रेशर कितना होता है बताइए। किसी भी हेल्दी पर्सन पर्सन का ब्लड प्रेशर आपका कितना होता है? 80 to 120 mm of Hg, 80 to 120 mm of Hg। ठीक है, हीमोग्लोबिन is a, बताइए हीमोग्लोबिन क्या है? हीमोग्लोबिन is a, haemoglobin क्या है भाई आपका? हीमोग्लोबिन, बिल्कुल हीमोग्लोबिन आपका एक प्रोटीन है। हीमोग्लोबिन क्या है बच्चा, याद रखेंगे, ये आपके शरीर में ब्लड के अंदर पाया जाने वाला एक प्रोटीन ही है। Blood pressure is high in the, बताइए, या फिर यूं मैं आपसे पूछूं कि यदि डॉक्टर आपका ब्लड प्रेशर मेजर करता है तो वो किसका प्रेशर चेक करता है, आर्टरीज का या वीन्स का? आर्टरीज का या वीन्स का। तो आप लोग याद रखेंगे ये ब्लड प्रेशर आपका बच्चा आर्टरीज का चेक किया जाता है। यूं समझिए जैसे कि आपका एक पाइप है, इस पाइप में यदि आपका पानी फ्लो करेगा तो इसकी दीवारों पर कुछ ना कुछ तो प्रेशर पड़ेगा, और इस प्रेशर को, इसकी दीवारों पर पड़ने वाले इस प्रेशर को ही हम लोग क्या बोलते हैं, आपका ब्लड प्रेशर बोलते हैं। क्या बोलते हैं बच्चा आपका? ब्लड प्रेशर बोलते हैं, आर्टरीज की दीवारों पर पड़ने वाला प्रेशर। गुर्दे को रक्त की आपूर्ति करने वाली रक्त वाहिका कौन सी है?
बताइए। The blood vessel supplying blood to the kidney is, the blood vessel supplying blood to the kidney, बोला था ना किडनी शब्द दिखाई दे तो रेनाल ढूंढना, किडनी दिखाई दे तो आपको क्या ढूंढना है, रेनाल ढूंढना है। तो ऑब्वियसली आपका आंसर क्या हो जाएगा, रेनाल आर्टरी। निम्नलिखित में से कौन सा रक्त के थक्के में देरी की स्थिति है? यानी यदि आपके शरीर में ब्लड क्लोटिंग ना हो, समय से ब्लड क्लोटिंग ना हो, तो इनमें से किस टर्म से आप उसको रेफरेंस कर सकते हो, बता सकते हो? तो हीमोफीलिया, हीमोफीलिया क्या होता है बच्चा? यदि आपके शरीर में ब्लड क्लोटिंग नहीं होगी तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, आपका हीमोफीलिया बोलते हैं। निम्नलिखित में से किसे आरबीसी के कब्रिस्तान के रूप में जाना जाता है? ग्रेवयार्ड ऑफ आरबीसी, इनमें से हम किसको ग्रेवयार्ड ऑफ आरबीसी बोलते हैं, बताइए। ग्रेवयार्ड ऑफ आरबीसी हम इनमें से किसको बोलते हैं बच्चा? आपका स्प्लीन को बोलते हैं, प्लीहा को बोलते हैं। बताइए सबसे बड़ा श्वेत रक्त वाहिका इनमें से कौन सी है? बताइए। श्वेत रक्त वाहिका कोप्यूसेल्स कहना थोड़ा सा यहाँ पर ठीक नहीं है, हमें कहना चाहिए था कि इनमें से कौन सी ग्रेन्यूल्स यानी कणिकाएं कौन सी हैं। व्हाइट ब्लड, सबसे बड़ी व्हाइट ब्लड ग्रेन्यूल्स या फिर बच्चा आपकी कणिकाएं इनमें से कौन सी हैं? लिम्फोसाइट्स, मोनोसाइट, थ्रोम्बोसाइट या एरिथ्रोसाइट्स। तो सबसे बड़ी आपकी होती हैं क्या बच्चा? मोनोसाइट्स। कौन सी होती हैं? मोनोसाइट्स। आमतौर पर मानव हृदय एक मिनट में कितनी बार धड़कता है? बताइए। आपका हार्ट एक मिनट के अंदर कितनी बार धड़कता है? आपका हार्ट एक मिनट के अंदर कितनी बार धड़कता है, बताइए जी। हमारा हार्ट एक मिनट में कितनी बार, देखो बहुत सारे बच्चे ना आंसर क्लास में ठीक भी कर रहे हैं, वो बच्चे वही हैं बच्चा जो पिछले छः महीने से हमसे लगातार जुड़े हुए हैं और क्लासेस ले रहे हैं। आप लोग भी उन्हीं की तरह ठीक करोगे, लेकिन आप लोगों को क्लास में कॉन्टिन्यूटी बनानी होगी, आप लोगों को क्लास पूरी अटेंड करनी सीखनी होगी। सबसे बड़ा टारगेट तो पूरी क्लास किया करो आप लोग। 72, कितना बच्चा? 72। अब लास्ट में देखेंगे, यदि आप लोगों को बच्चा देखो एएलपी सारे एग्जाम्स की रेलवे की तैयारी करनी है तो उसके लिए बच्चा डिटेल में तैयारी करनी है, न्यूमेरिकल्स करने हैं क्योंकि एग्जाम में आएंगे। अब देखो यूट्यूब पर बच्चा इतना समय नहीं होता है, दूसरा सिस्टमेटिक भी नहीं करा पाते हैं, आपको भी पता है क्योंकि पब्लिक प्लेटफॉर्म में बहुत सारी भीड़ होती है। उसके लिए आप लोग Adda 247 वेबसाइट विजिट करेंगे और यहाँ पर बच्चा ऑल कोर्स में रेलवे सेलेक्ट करेंगे। तो ये रहा R R A L P, R R A L P का बच्चा हमारा बैच है जो आपका स्टार्ट होने जा रहा है, ठीक है, ठीक है। I think बच्चा ये <clears throat> वेबसाइट में कोई प्रॉब्लम है तो मे बी शायद थोड़ी बहुत देर में ठीक हो जाएगा, कोई बात नहीं, मैं आपको बता दूं, बता देती हूँ आपको। एएलपी का बैच है जो आपका 27 जनवरी से शुरू हो जाएगा लाइव क्लासेस। आप लोग वहां पर वाई चार सौ छियालीस कूपन कोड लगाएंगे, चार सौ अट्ठानवे रुपये में मिल जाएगा। यदि आप लोगों को आरपीएफ रेलवे में जितनी भी वैकेंसी आपकी आने वाली है सबकी एक साथ तैयारी करनी है तो आप लोगों को क्या बच्चा वाई चार सौ छियालीस कोड लगाकर रेलवे महापैक परचेज करेंगे। अभी शायद वेबसाइट नहीं चल रही है, थोड़ी एक दो घंटे बाद चल जाएगी। और मैं उम्मीद करूंगी बच्चा कि आप लोग क्लास को खूब सारा प्यार देंगे, साथ देंगे। ऑलरेडी आप लोग देते हो, शेयर करते हो, कमेंट करते हो, तो बस इसी साथ और प्यार को आपको बनाए रखना है। कोई डाउट है तो बच्चा आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना, ठीक है, तो मैं आपको वहां पर डेफिनेटली रिप्लाई कर दूंगी, ठीक है। तो चलो भाई, अब आपसे कल मिलेंगे क्लास में। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद। हाँ बच्चा, डेली लाइव होती है क्लास।